हेलो एवरीवन, मेरा नाम है विकास, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं लेकर आया हूँ आपके लिए एक और नया वीडियो। आज का वीडियो होने वाला है, अगर आप किसी भी फ़ोन में रिकॉर्डिंग करते हो और आपके फ़ोन में आता है योर है your this call now has been recorded, तो ये आता है आपके फ़ोन में कॉल करते हैं। अगर आप किसी की कॉल रिकॉर्ड करते हो तो सामने वाले इंसान को पता लग जाता है कि आप उसकी कॉल रिकॉर्ड कर रहे हो। तो आप ये कैसे बंद कर सकते हो वो मैं आपको बताऊंगा। वीडियो को एंड तक देखिए, चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में आना है और प्ले स्टोर में सर्च करना है T T S L E X, ठीक है। ये आपको डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। 4.0 रेटिंग वाला ये आपको डाउनलोड करना है। उसके बाद मेरे पास वन प्लस ऐप है, वन प्लस फ़ोन है। आपके पास जो भी फ़ोन हो उसकी सेटिंग्स ओपन करना और सेटिंग में सर्च करना है एसेसिबिलिटीज़, ठीक है। मेरे पास वन प्लस नॉर्ड टू है, नॉर्ड टू की सेट सिस्टम सेटिंग में है। सिस्टम सेटिंग में आने के बाद आपको नीचे एसेसिबिलिटीज़ मिल रहा है, यहाँ यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको ऊपर विज़न पे क्लिक करना है, टेक्स्ट टू स्पीच सेटिंग पे क्लिक करना है, प्रेफर्ड इंजन इस पे क्लिक करना है, ठीक है। इसके बाद आपको T T S L E X select कर लेना है, ठीक है। बैक आ जाना है, ठीक है। उसके बाद आपको एक और सेटिंग करनी है। उसके बाद आपको डायलर दबा के रखना है, इस पर ऐप इन्फो पे क्लिक करना है। ऐप इन्फो क्लिक करके आपको डाटा यूसेज में जाना है और सॉरी स्टोरेज यूसेज में जाके ये क्लियर डाटा कर देना है। बिल्कुल क्लियर डाटा करने के बाद ये आपका थोड़ी देर लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद तो उसके बाद आप चेक कर सकते हैं आपकी कॉल रिकॉर्डिंग जो हो रही थी वो नहीं होगी। आप चेक कीजिए, चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें और एक बार चेक करके मुझे ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन में कि आपकी कॉल रिकॉर्डिंग जो स्पीच देता था वो बंद हुआ या नहीं हुआ, और वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं।